तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है रीच फॉर द टॉप। ये जो चैप्टर है ये बिहाइव का एक चैप्टर है और ये काफ़ी ज़्यादा एक इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल चैप्टर होने वाला है। तो बिना टाइम का वेस्ट किए हम इस चैप्टर को बिगिन करते हैं। तो ये कहानी है एक वुमेन की जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को दो बार क्लाइंब किया था और ये पूरी दुनिया में एक लौती ऐसी वुमेन है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को दो बार क्लाइंब किया था। और ये बात जानकर आपको और भी ज़्यादा खुशी होने वाली है कि ये जो वुमेन है ये एक इंडियन वुमेन है जिनका नाम था संतोष यादव। तो जब संतोष यादव पैदा नहीं हुई थी, ये अपनी मदर के वोम में थी, तो एक साधु आते हैं इनके घर पे और वो आशीर्वाद देते हैं कि आप लोगों को एक लड़का ही पैदा हो। तो इसके बाद जो संतोष के फैमिली वाले थे उन्होंने कहा नहीं नहीं, हमें तो एक लड़की चाहिए। तो जो साधु है वो थोड़ा सा कंफ्यूज होता है, लेकिन उसके बाद वो आशीर्वाद दे देता है। तो ये उस टाइम की बात है जब जो लड़कियां हैं उन्हें बिल्कुल भी कुछ नहीं समझाया जाता था। उस टाइम पे लड़कों की ज़्यादा इज्जत हुआ करती थी, सब लोग यही चाहते थे कि उनके घर पे लड़के ही पैदा हों। लेकिन इस टाइम पे ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। इसके लिए जो संतोष है उन्होंने काफ़ी लड़ाई लड़ी भी थी। इसके बारे में हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं। तो जो संतोष है वो अपने घर पे सिक्स चाइल्ड थी। वो पांच लड़कों के बाद पैदा हुई थी और वो अपने घर में सबसे ज़्यादा छोटी थी। उनका जन्म हुआ था जानियावास में, जो कि रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में हरियाणा में है, और वो एक छोटा सा गांव है। जो संतोष है इसका मतलब होता है सेटिस्फेक्शन, लेकिन जो संतोष है वो अपने नाम से बिल्कुल ही उल्टी थी। वो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं रहती थी। उसके अंदर हमेशा एक क्यूरियोसिटी रहती थी नई नई चीज़ों को ट्राई करने की, नई नई चीज़ों के बारे में पढ़ने की, जानने की। वो कभी भी ट्रेडिशनल कपड़े नहीं पहना करती थी। उन्हें लड़-, बाकी लड़कियों की तरह मेकअप करना, ट्रेडिशनल कपड़े पहनना बिल्कुल नहीं पसंद नहीं था। वो नॉन ट्रेडिशनल कपड़े ही पहना करती थी। वो हमेशा ये कहा करती थी कि मैं बचपन से ही, बिगनिंग से ही सही रास्ता चुनने को डिटरमाइंड हूँ, मुझे एक सही रास्ता चाहिए। संतोष जो है वो एक ज़मींदार की फैमिली से थी और वो काफ़ी एक वेल्थी अच्छी फैमिली से थी, लेकिन उसकी फैमिली ने कभी भी उसे किसी बड़े स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं भेजा। वो चाहते तो उसे दिल्ली में भी भेज सकते थे, वो अफोर्ड कर सकते थे, लेकिन उन्होंने उसे अपने गांव के ही स्कूल में भेजा। जब संतोष 16 साल की थी तो उसने शादी करने से मना कर दिया था। मैंने पहले ही बताया था कि ये उस टाइम की बात है जब गर्ल्स पर काफ़ी ज़्यादा रूल किया जाता था। तो 16 जो एज है वो ऐसी एज थी जिस पे हर लड़की की जो शादी है वो करवा दी जाती थी ज़बरदस्ती या फिर उसकी मर्ज़ी से भी। लेकिन संतोष ने इस चीज़ के लिए मना कर दिया और उसने अपने घर को एक आर्ग्यूमेंट के बाद छोड़ दिया और वो दिल्ली चली गई पढ़ाई करने के लिए। उसने अपने घर वालों को कहा कि अगर आप मेरी फ़ीस के पैसे नहीं देंगे तो मैं पार्ट टाइम जॉब करके अपनी फ़ीस की पैसे कमा लूँगी। लेकिन ये बात जानने के बाद उसके फैमिली वालों ने फ़ीस के पैसे भेजने स्टार्ट कर दिए और संतोष जो है वो दिल्ली में पढ़ना स्टार्ट कर देती है। जब संतोष अपनी स्कूलिंग ख़त्म कर लेती है अपने हाई स्कूल के बाद तो उन्हें पढ़ने की और ज़्यादा इच्छा होती है। तो अपने हाई स्कूल के बाद जो संतोष है वो जयपुर चली जाती है और एक कॉलेज में एडमिशन ले लेती है और इसके बाद वो एक हॉस्टल जो कस्तूरा हॉस्टल होता है उसमें भी एक रूम ले लेती है और वहाँ रहना स्टार्ट कर देती है। जो उसका हॉस्टल होता है उसकी खिड़की से अरावली हिल्स जो है वो प्रॉपर दिखा करती थी और वो बहुत ज़्यादा सुंदर थी। वो हमेशा विलेजर्स को देखा करती थी कि वो पहाड़ों की ऊपर की तरफ जाते हैं और फिर वो गायब हो जाते हैं। तो एक दिन जो संतोष है उसके अंदर बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है कि चलो मैं जान देख कर आती हूँ कि आखिर वहाँ हिल्स पे क्या है। तो जब वो वहाँ पर जाती है तो उसे कुछ माउंटेनियर्स मिलते हैं जो कि वहाँ पर क्लाइंबिंग कर रहे होते हैं। वो पूछती है कि क्या मैं आप लोगों को ज्वाइन कर सकती हूँ? तो जो वो माउंटेनियर्स थे वो उन्हें हाँ कहते हैं और वो बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी करते हैं उन्हें कि आप भी एक क्लाइंबर बन जाओ, आप भी एक माउंटेनियर बन जाओ। तो बस फिर क्या था, जो संतोष थी उसके मन में इस बात की जो होड़ है वो हो जाती है कि नहीं, मुझे तो माउंटेनियर ही बनना है और मुझे माउंट एवरेस्ट को ही क्लाइंब करना है। तो उसने पैसे इकट्ठा करना स्टार्ट किया और उन्होंने एक कोर्स में एडमिशन लिया, Uttarkashi Nehru institute of mountaineers. वहाँ पर एडमिशन लेने के बाद जो उनके जयपुर में कोर्स है, जो जयपुर का कॉलेज था उनका, वो अप्रैल में ख़त्म होने वाला था, लेकिन किसी वजह से वो नाइनटीन मई को ख़त्म होता है और उनकी जो उत्तरकाशी की कोर्स थी वो 21 को स्टार्ट होने वाली थी। तो इसलिए वो अपने घर नहीं जाती और वो डायरेक्ट ही अपने कोर्स को लेने चली जाती है। और इसके बाद वो अपने फादर को एक अपॉलोजी लेटर भी लिखती है क्योंकि वो घर नहीं जा पाती और उसने बिना उनसे पूछे इस कोर्स में एडमिशन ले लिया था। वो एक्सपीडिशन के लिए हर साल जाती थी और उनकी क्लाइंबिंग स्किल्स जो थी वो और भी ज़्यादा बढ़िया होने लग गई थी टाइम के साथ। वो खुद को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए और ठंड को सहने के लिए तैयार कर रही थी। वो बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड थी, मेंटली स्ट्रांग थी, फिजिकली भी स्ट्रांग थी और उनके मन में एक स्ट्रांग फीलिंग थी कि वो कुछ भी कर सकती है। और उनकी जो ये मेहनत है वो 1992 में रंग लाई और ये जो टाइम था ये एग्जैक्टली चार साल बाद का टाइम था जब वो उन माउंटेनियर्स से मिली थी जिनको उन्होंने ज्वाइन करने का पूछा था। उन्होंने 20 साल की उम्र में जो माउंट एवरेस्ट है उसे क्लाइंब कर लिया था और ये बहुत ही बड़ी बात थी एक लड़की के लिए, और वो भी इतनी छोटी एज की कि उन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब कर लिया। और इसके बाद उन्होंने एक रिकॉर्ड बना लिया था जो कि यंगेस्ट वुमेन थी पूरी दुनिया में जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया था। और जो संतोष है उनके अंदर एक और अच्छी बात थी कि वो दूसरों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंसर्न रहा करती थी। वो ऐसा सोचती थी कि मैं हर किसी की हेल्प करूँ। और वो काफ़ी काइंड हार्टेड भी थी। इसकी वजह से जो उनके सीनियर्स हैं वो उन्हें एक स्पेशल ट्रीटमेंट दिया करते थे। वो उन्हें एक अच्छी नज़र से देखा करते थे कि वो लड़की काफ़ी एक अच्छी लड़की है। और 1992 में जब वो एवरेस्ट मिशन पे गई थी तो उन्होंने एक माउंटेनियर की हेल्प करी थी। वो उन्हें तो नहीं बचा पाई क्योंकि वो जो है वो साउथ पोल में फंसे हुए थे, लेकिन उन्होंने एक दूसरे बंदे की हेल्प करी जिन्हें वो बचा भी पाई जब उन्होंने अपना ऑक्सीजन उसके साथ शेयर किया और उस आदमी को बचाया। उस आदमी का नाम था मोहन सिंह और वो काफ़ी ग्रेटफुल थे इस हेल्प के लिए क्योंकि उस संतोष की वजह से उनकी जान जो है वो बच पाई थी। और विद इन ट्वेल्व मंथ्स उन्हें इंडो नेपानीज वुमेन एक्सपीडिशन ने इनवाइट किया था और वहाँ पर जाने के बाद उन्होंने उन्हें ज्वाइन भी कर लिया था और उसी टाइम पे उन्होंने माउंट एवरेस्ट को दूसरी बार क्लाइंब भी किया था। वो अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करती है कि वहाँ पर ऊपर जाकर इंडिया का जो फ्लैग है उसे लहराना एक बहुत ही स्पिरिचुअल और एक अलग ही फीलिंग है और ये बहुत ही प्राउड मोमेंट भी होता है एक देशवासी के लिए कि उन्होंने अपने देश के झंडे को इतने ऊपर और इतनी प्राउडली जाकर फहराया है। और इसके बाद जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने उसे जो इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड होता है पद्मश्री से नवाजा था। जो संतोष है वो एक एनवायरमेंटलिस्ट भी थी और उन्होंने 500 के चीज़ कचरा जो है वो हिमालय से उतारा था और वो अपने साथ लेकर आई थी। उन्होंने एज ए एनवायरमेंटलिस्ट भी काफ़ी काम किया था। जो तो बस इस चैप्टर में बस इतना ही था। इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.